नए युग के लिए नई खेती, यह शाश्वत यौगिक खेती।
नमस्कार। शाश्वत यौगिक खेती टॉक शो में मैं आपका दोस्त अमित तहे दिल से आपका आपके अपने कार्यक्रम में स्वागत करता हूं। ये कार्यक्रम समर्पित है इस धरती की संभाल करने वालों को, किसान भाइयों को। ये कार्यक्रम आपका है। दोस्तों, इस कार्यक्रम का जैसा नाम है शाश्वत यौगिक खेती, ये खेती का ही एक प्रकार है। इस खेती के प्रकार के बारे में हम इस कार्यक्रम की कड़ियों में जानेंगे, खेती से जुड़े विभिन्न विषयों पर चर्चा करेंगे। आज हम किस विषय पर चर्चा करने वाले हैं ये विषय भी आपको बताता हूं, लेकिन आज हमारे स्टूडियो में जो मौजूद हैं गेस्ट, उनका नाम है महेंद्र ठाकुर जी। महेंद्र भाई, आपका शाश्वत यौगिक खेती टॉक शो में तहे दिल से स्वागत करता हूं।
नमस्ते।
नमस्कार। वे मुंबई में रहकर मल्टीनेशनल कंपनीज में भी अपनी सेवाएं दे चुके हैं, परंतु वर्तमान में वे शाश्वत यौगिक खेती कर रहे हैं और खेती में आधुनिक तकनीकों का प्रयोग करते हैं। महेंद्र भाई, आप तो अनुभवी हैं, आपने माइक्रोबायोलॉजी भी किया हुआ है, तो क्या आप हमारे किसान भाइयों को खेती के प्रकार के बारे में बता सकते हैं? क्योंकि शाश्वत यौगिक खेती भी खेती का ही एक आधुनिक प्रकार है।
जी।
कहाँ से खेती शुरू हुई परंपरागत तरीके से और कहाँ अब हम शाश्वत यौगिक खेती की बात कर रहे हैं? क्योंकि हमारे सभी दर्शक गण जो हैं वो जानना चाहते होंगे कि शाश्वत यौगिक खेती है क्या, और आप तो पाँच वर्षों से ये खेती करते आ रहे हैं, तो खेती के प्रकार के बारे में कुछ बताइए।
खेती एक ऐसा विषय है, भारत शुरू से ही बहुत पुरानी हमारी परंपरा है और खेती ये बहुत पहले से शुरू से ही भारत में होती आई है।
बिल्कुल ठीक।
और इसमें समय समय की जैसी ज़रूरत थी उस समय उसी प्रकार से इसमें परिवर्तन होते गया।
जी।
जैसे कि शुरू में ये था कि जो नैसर्गिक खेती होती थी, अभी आप देखेंगे खेती सिर्फ जो हो रही है वो मनुष्य के लिए उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए आधुनिक पद्धति से खेती की जा रही है।
जी। हाँ जी।
लेकिन अन्न तो औरों को भी लगता है, जैसे जानवर हैं, पशु पक्षी है, इनको भी अन्न लगता है, लेकिन उनके लिए अभी भी खेती नहीं की जा रही है, उनकी खेती अपने आप हो रही है।
जी। जी। जी।
अगर हम सोचें कि जानवरों की खेती की जाती है, जानवरों के लिए अन्न पैदा किया जाता है, लेकिन वो भी मनुष्य की ज़रूरत है इसलिए किया जा रहा है।
जी। जी जी जी।
आज ज़्यादा से ज़्यादा दूध मनुष्य को चाहिए, इसलिए खेती चाहिए, इसीलिए पशुपालन होता है और उनके लिए खेती की जा रही है।
हम्म। हाँ, इसलिए पशुपालन होता है। और जहाँ तक पशु पक्षियों या प्राणियों का संबंध है, दूसरे प्राणियों का संबंध है, तो अगर शाकाहारी प्राणी है तो वो प्रकृति के संसाधनों से ही अपना भोजन प्राप्त कर लेते हैं, और यदि वो मांसाहारी है तो फिर वो एक श्रृंखला जीवन चक्र बना हुआ है, वो हमने पढ़ा है।
हाँ, यस, तो आज भी हम देखते हैं कि प्राकृतिक जो जन खेती है किस इसके लिए, जानवरों के लिए, पशु पक्षी के लिए, वो ऑलरेडी हो रही है। सिर्फ मनुष्य ने अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए उसमें अलग अलग बदलाव किए और वो समय की ज़रूरत थी।
जी।
जी।
जिस हिसाब से हमारी पॉपुलेशन बढ़ते गई, जिस हिसाब से हमारे यहाँ अन्न कम होने लगा, तो अन्न का उत्पादन बढ़ाना ये प्रायोरिटी थी, क्योंकि मनुष्य को पूरा पेट भर के अन्न तो चाहिए।
हाँ जी।
और इसी तरीके से जो नैसर्गिक खेती थी उसका स्वरूप फिर सेंद्रिय खेती ने लिया। सेंद्रिय खेती में ऐसा होता था कि आपको इनपुट्स डालने हैं, मतलब कुछ चीज़ें जो ज़मीन में कम पड़ रही है वो आपको बाहर से डालनी है, लेकिन उसमें वही चीज़ें डाली जाती थी जो नैसर्गिक थी, जैसे कि गोबर खाद है, जैसे कि जो वेस्ट निकलता है, एग्रीकल्चर वेस्ट निकलता है उसको डालना है, जैसे कि और जैसे ग्रीन मैन्योरिंग करते हैं, जो हरा घास उगा के फिर उसको ज़मीन में डालना है।
हम्म। जी, जैसे? हम्म। हम्म।
तो ऐसे नैसर्गिक चीज़ों को डालकर उससे खेती किया जाए, उस सेंद्रिय खेती कहा जाता है।
सेंद्रिय खेती, प्राकृतिक के बाद सेंद्रिय खेती का ये साधारण प्रकार कि कुछ जो इनपुट्स चाहिए ज़मीन को वो हम दे दें।
सेंद्रिय खेती साधारण प्रकार। जी जी।
इसके बाद?
इसके पश्चात इसमें और भी इम्प्रूवमेंट हुआ, जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी डेवलप हुई तो उस हिसाब से और भी इम्प्रूवमेंट हुए और उससे भी प्रोडक्शन ऐसा महसूस हुआ कि कम पड़ रहा है, प्रोडक्शन जितना चाहिए उतना नहीं मिल रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
और जिस समय हमारे पास पर्याप्त अनाज नहीं था तो फूड सिक्योरिटी के लिए बहुत सारा अनाज इंपोर्ट किया गया और इतना सारा हमेशा इंपोर्ट करना, अनाज इंपोर्ट करना हमारे देश के फाइनेंशियल कंडीशन के हिसाब से हानिकारक था।
हाँ जी। जी। अर्थव्यवस्था बिगड़ती है।
तो अर्थव्यवस्था बिगड़ने की वजह से ये तो प्रायोरिटी बन गई थी कि कैसे भी करके हमको अन्न का उत्पादन बढ़ाया जाए।
जी।
और उसमें ये देखा गया कि जो बाहर से इनपुट्स डाले गए, जिनको हम रासायनिक खाद और रासायनिक पेस्टिसाइड्स कहते हैं, तो उनको डालने के बाद ऐसा ये हुआ कि एकदम से हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ी।
हाँ जी। जी जी जी। बढ़ गई, ठीक है।
आज हम देखते हैं कि हमारे भंडार भरपूर है, आने वाले एक दो साल तक हमारे पास स्टॉक सफिशिएंट है।
हम्म। जी जी जी।
हम हमारे जनता को, जो भारत की जनता है, उनको पूरा अन्न दे सकते हैं, स्टॉक भी रखते हैं और एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो आज हमारे पास वो समस्या नहीं रही जो कुछ साल पहले थी, जब हमको वो इम्पोर्ट करना पड़ता था।
हम्म। जी जी जी।
तो ये प्रकार था रासायनिक खेती से जो डेवलपमेंट हुआ।
जी।
इसके बाद फिर ये हुआ कि रासायनिक खेती करने के बाद जो ज़मीन में जो उसके ओरिजिनल तत्व है वो धीरे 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 एग्जॉस्ट हो गए, खत्म हुए, और हमने जो डाला है वो बाहर से आर्टिफिशियल डाला है।
हम्म। खत्म हुए। बिल्कुल ठीक।
इस वजह से पौधे ने क्या किया, उसकी जितनी क्षमता थी उस क्षमता से पूरा का पूरा प्रोडक्शन दिया।
ठीक।
इसमें बहुत सारे डेवलपमेंट हुए, बहुत सारे रिसर्च हुए, नई जातियां निकली, नए प्रकार की जो सीड निकला उसमें भी अच्छा प्रोडक्शन मिला।
हम्म।
लेकिन इस कंटिन्यूअस प्रोसेस में
ये सब रासायनिक खेती के प्रादुर्भाव के बाद ही हुआ है।
जी। जी हाँ।
अभी तक हम सेंद्रिय खेती कर रहे थे, जब हम अनाज की कमी महसूस होने लगी, हमें प्रोडक्शन की कमी महसूस होने लगी, तब हम तब खेती का जो नया प्रकार आया वह था रासायनिक खेती।
जी। जी। रासायनिक खेती।
जी, इसमें आप बता रहे हैं कि बीज नए, बीज भी नए निकले।
और आप विश्वास नहीं करेंगे, ये हकीकत है, रासायनिक खादों को इस्तेमाल करने के लिए हमारे किसान बिल्कुल भी तैयार नहीं थे।
जी। नहीं थे।
आज भी ऐसे साइंटिस्ट हैं कि उन्होंने ये एक्सेप्ट किया है कि किसानों के खेतों में हमने छुप करके ही खाद डाले हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा रिजल्ट देना था।
ऐसा भी हुआ। जी।
इधर गवर्नमेंट का ये था कि आपको केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ करना है क्योंकि उत्पादन बढ़ाना है। किसान उस पद्धति को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं था।
मैं आपसे पूछना चाहूँगा, सेंद्रिय खेती के बाद जब ये रासायनिक खेती आई, ये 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 कितनी पुरानी बात है?
ये करीब करीब जैसे सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ और उसके बाद जो अनाज की कमी भी हुई और जो विदेशों में ये जो हमारे जो रसायन हैं, ये खाद के लिए उत्पादन इनका नहीं किया गया था।
जी। हम्म। जी जी जी।
इनका उत्पादन किया गया था कि उनकी वो सैन्य सामग्री थी, उसमें वो जो यूरिया है, ये है, तो उनमें जो स्फोटक बनाते थे, ऐसे चीज़ों में इनका इस्तेमाल करने के लिए वो था।
अस्त्र शस्त्र बनाए जा सके। जी जी जी।
तो लेकिन उसका जब देखा गया कि उसके रिजल्ट इधर अच्छे हैं, खेती में अच्छे हैं, क्योंकि रेडीमेड नाइट्रोजन मिलता है, रेडीमेड पोटाश मिलता है, रेडीमेड फॉस्फेट मिलता है, तो जब रेडीमेड पौधे को मिल जाए तो पौधा एकदम से फल देना चालू करता है।
जी जी। हम्म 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 हम्म। जी। ठीक। हम्म। तेजी से बढ़ेगा। जी जी।
तो इस तरीके से जैसे जैसे उसका यूटिलाइजेशन हुआ, लेकिन इसमें और एक कड़ी मैं जोड़ना चाहूँगा, वो समय की ज़रूरत थी, लेकिन उसका इस्तेमाल कितना करना, कब करना, कैसे करना, ये कंप्लीट इम्बैलेंस हुआ।
हम्म। बिल्कुल। ठीक।
The reason is extension, extension and training.
okay.
किसानों को ट्रेनिंग प्रॉपर नहीं मिली कि वो किस तरीके से इस्तेमाल करे, कब करे, और उसका कई बार वो देखने के बाद ये होता है कि बाजू वाले ने इतना डाला, सौ किलो डाला तो उसको इतना अनाज मिला, मैं ऐसा करता हूँ, मैं पचास किलो और ज़्यादा डालूंगा तो और ये मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा।
जी।
इस भावना से ज़मीन में जो डालने का जो प्रकार था, मतलब क्वांटिटी, परसेंटेज, वो क्वांटिटी इम्बैलेंस होने की वजह से ज़मीन धीरे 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 उसकी उर्वरक क्षमता कम हो गई।
जो परसेंटेज या क्वांटिटी।
और आज हम देखते हैं उसके साथ साथ जो दुष्परिणाम दूसरे जो निकले हैं कि प्लांट्स अपना ज़्यादा से ज़्यादा जो एनर्जी जो है वो प्रोडक्शन में दे रहा है, लेकिन उसका रेजिस्टेंस पावर कम हो रहा है, जिस वजह से इतना डेवलपमेंट होने के बावजूद भी आज हमारे पास खेती के ऊपर जो है रोग का जो कीटक का जो प्रभाव है वो सबसे ज़्यादा है।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी। जी।
आज हम यदि कैलकुलेट करें तो किसान का सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो खर्चा है वो पौधों के संरक्षण में जाता है।
हम्म।
सीड उसका हो सकता है या खरीद सकता है, खरीदता है, लेकिन ज़्यादा खर्चा जो होता है वो उसके संरक्षण में होता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि जो भी डेवलपमेंट अभी नए हुए हैं तो उसमें ऐसी साइकिल तैयार हुई कि कीटाणुओं का जो कीट थे, जो बीमारी तैयार करते, उनका रेजिस्टेंस पावर बढ़ा, और इधर हमारा जो इसका जो टॉलरेंस पावर जो था, इम्यूनिटी जो थी प्लांट्स की, वो भी कम हुई।
हम्म। हम्म। जी।
आज समस्या ये है कि हम जो प्रोडक्शन ले रहे हैं उसमें भी जो क्वालिटी मिलनी चाहिए प्रोडक्ट की, सिर्फ रसायन की वजह से जो क्वालिटी डिटोरेट हुई है उसको यदि हम लैब में टेस्ट करते हैं, और बहुत सारे ऐसे आज उसकी हम चर्चा भले नहीं करेंगे, लेकिन ये सब जानते हैं कि उसके दुष्परिणाम कितने हैं, जिसको रेसिडुअल टॉक्सिसिटी कहा जाता है।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी। जी।
आप एक सिस्टम देखेंगे कि जितना भी अनाज हमारा एक्सपोर्ट होता है वो बाहर लैब में टेस्ट किया जाता है।
हाँ जी। ठीक।
टेस्ट करने के बाद में उसका रेसिडुअल टॉक्सिसिटी लेवल ये चेक किया जाता है, उसके नीचे यदि है तो ही वो एक्सपोर्ट होता है।
ये चेक किया जाता है। ठीक।
और इसका बहुत सारे उदाहरण आप देखेंगे।
ओके।
पिछले बार नासिक से जो कंटेनर के कंटेनर हमारे जो एक्सपोर्ट हुए थे वो वापस आए।
हम्म। ओके।
वापस आने के बाद कंपनी ने ये कहा कि आपको वापस देने का भी, इसको डिस्कार्ड करने का भी आपको पैसा भरना है।
ओके।
ये स्थिति इसलिए आई, they are concerned about the quality.
Okay.
तो पता चलता है कि इसमें जो एक्सेस केमिकल्स जो है, जो मनुष्य के हानिकारक है मनुष्य के लिए, वो ज़्यादा आ गए हैं।
जी। जी।
तो ये सारे परिणाम दुष्परिणाम आने की वजह से आज समस्या ये है कि हम प्रोडक्शन तो ले लिए हैं, हमारे पास फूड है, बट क्या वो खाने योग्य है?
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल ठीक।
और यही समस्या, यही एक विचार सतत हमारे साइंटिस्ट लोगों के मन में भी है, गवर्नमेंट के पास भी है, उनकी भी ये योजनाएं हैं कि केमिकल फर्टिलाइज़र एंड पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल कम किया जाए और हम फिर से जैविक और सेंद्रिय की तरफ जाएं।
जी। हम्म। जी। जी।
तो इस तरीके से रासायनिक खेती का योग चला और आज भी रसायन के द्वारा ही खेती को खेती में डाले जाते हैं और उत्पन्न लिया जाता है।
जैसा आपने कहा कि वो शायद समय की ज़रूरत थी उन रसायनों का इस्तेमाल करना फसल की पैदावार को बढ़ाने के लिए, लेकिन अगर आज के युग की हम बात करें तो आज इन रसायनों के इनबैलेंस इस्तेमाल की वजह से जो आपने कहा कि भाई कंटेनर के कंटेनर वापस आ गए, ठीक है, अब उसे कंज्यूम तो हम भी कर रहे हैं उसी अनाज को, और आज कोई भी घर बीमारी से अछूता नहीं है और सब ये जानते हैं कि केमिकल्स के अत्यधिक इस्तेमाल की वजह से, चाहे फिर वो फल हों, सब्जियां हों या फिर वो अनाज हो, इनमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से हर घर में बीमारी पहुंच चुकी है।
हम्म, जी हाँ, जी।
नाना प्रकार की बीमारियों से हम जूझ रहे हैं। पौधे भी जूझ रहे हैं क्योंकि उनके अंदर रेजिस्टेंस पावर नहीं है और हमारे अंदर से भी वो रेजिस्टेंस या प्रतिरोधक क्षमता पूर्णतः ख़त्म हो चुकी है। आज जो समय की पुकार है वो है शुद्ध एवं सात्विक अन्न। इसके मद्देनज़र खेती में अन्य भी तो डेवलपमेंट हुए हैं। आपने बताया प्राकृतिक खेती, आपने बताया सेंद्रिय खेती, आपने बताया रासायनिक खेती, जैविक खेती, शाश्वत यौगिक खेती। शाश्वत यौगिक खेती के बारे में मैं चाहूँगा कि आप हमारे देखने वालों को बताएं।
जैसे हमने ये देखा कि इन सारे खेती के प्रकार में अभी जो फोकस है वो है प्राकृतिक रिसोर्सेस यूज़ करके, जो नेचुरल रिसोर्सेस है उनको यूज़ करके हम कोई भी चीज़ यदि इस्तेमाल करते हैं तो या उगाते हैं तो वो हमारे इसको बैलेंस करती है साइकिल को।
हम्म। जी। जी। हम्म।
क्योंकि हमारी पृथ्वी के ऊपर सारी क्रियाएं जो चलती है वो साइकिल के रूप में चलती है एंड एवरीथिंग is interconnected. तो अभी सबका फोकस ये है कि हम फिर से वहीं जाए कि जो साइकिल से, जो निसर्ग से हमने लिया है वही निसर्ग में डाला जाए और उसी से सारी उनकी रिक्वायरमेंट पूरी हो। और उसी वजह से जैसे कि हमने देखा कि सेंद्रिय में जैविक जो आया, तो जैविक में क्या होता है, जैविक में बैक्टीरिया, फंगस, वायरसेस, इस तरह की जो सारी जो बैक्टीरिया, जो बेनिफिशियल बैक्टीरियाज जो है, जो हमको फ़ायदा देते हैं, उसमें बहुत सारे हैं, तो वो भी ज़मीन में डाले जाते हैं।
हम्म।
और इसके ऊपर गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम काफ़ी सालों से कर रही है।
जी।
लेकिन जितना रिजल्ट हमको उससे मिलना चाहिए, आप पुराना डाटा देखेंगे, जितना इसका प्रचार होना चाहिए था, जो रिजल्ट हमें जैविक और सेंद्रिय से मिलना चाहिए था, वो अभी तक हमें नहीं मिला है।
हम्म। हम्म।
और इस वजह से एक बहुत बड़ी बहस आज दो चल रही है।
छिड़ी होगी। हम्म।
तो ऑर्गेनिक जो कर रहे हैं उनका कहना ऐसा है कि हम रिक्वायरमेंट जो है वो पूरी नहीं कर पाएंगे, प्रोडक्शन उतना दे नहीं पाएंगे, और केमिकल तरीके से करते हैं तो प्रोडक्शन तो मिलेगा लेकिन अन्न हमको उतना शुद्ध और सात्विक नहीं मिलेगा।
हम्म। जी। जी। मैं आपसे यहाँ पूछना चाहूँगा, क्योंकि जब कभी भी इस तरह की बातें उठती हैं तो एक बहुत ही मजबूत विचार सामने रखा जाता है कि प्रकृति या ये ब्रह्मांड बहुत विशाल है और इस प्रकृति ने, चाहे वो पशु पक्षी प्राणी हो या फिर वो मनुष्य आत्मा हो, इसके भरण पोषण का भरपूर इलाज, भरपूर व्यवस्था, भरपूर प्रबंध इसके पास में है। जब इतना मजबूत विचार रखा जाता है तो आप इस विचार से कितना सहमत हैं? क्या जैविक खेती करके, ऑर्गेनिक खेती करके आवश्यकताएं पूर्ति की जा सकती हैं या नहीं?
ज़रूर इसमें आवश्यकता पूरी की जा सकती है, लेकिन इसमें ज़रूरत है उस पोटे जो इनपुट्स है उनको उतना पोटेंशियल हम बनाएं।
ओके।
आज हम देखते हैं जैसे ऑर्गेनिक खेती है, सेंद्रिय खेती हम जिसको कहते हैं, फिर उसके बाद जैविक खेती भी है।
हम्म। जी। हम्म।
तो जैविक खेती में भी ये होता है कि हम जो बाहर से ऑर्गेनिजम्स जो डालते हैं, डाल तो रहे हैं, तो नेचुरली डालने के बाद भी वो डाल दिया और हो गया ऐसा नहीं, उसके पीछे साइंटिफिक रीजन है कि वो जाते हैं ज़मीन में तो क्या करते हैं।
जी। हम्म। जी, जी, जी।
भले वो छोटा है, दिखता नहीं है, लेकिन उसकी भी एक अपनी आ, साइकिल है, अपनी दुनिया है।
हाँ जी। जी, जी, जी।
जैसे मनुष्य है, हम जिस समय अच्छे वातावरण में रहते हैं, हमारा ऑफिस हम सोचते हैं हमेशा प्रफुल्लित होना चाहिए, घर अच्छा होना चाहिए, अच्छी एयर मिलनी चाहिए, प्रसन्न वातावरण होना चाहिए, तो हमारी वर्किंग एफिशिएंसी बढ़ती है।
जी। हम्म।
क्या हम उन ऑर्गेनिजम्स को, उन प्लांट्स को ऐसा वातावरण दे रहे हैं?
जमीन के नीचे,
ज़मीन के नीचे जो सॉइल जो है हमारी ज़मीन के अंदर जो हम पौधे उगाते हैं, सनलाइट हमको बाहर से मिलता, एयर से उनको ऑक्सीजन मिलता, लेकिन ज़मीन के अंदर जो क्रियाएं चलती है वो हजारों प्रकार की क्रियाएं अपने आप रात और दिन चलते रहती है।
जी। बिल्कुल ठीक। हाँ जी। हाँ। जी।
मनुष्य रात में सो जाता है, लेकिन वो जो क्रियाएं है वो चलते रहती है। लेकिन वो क्रिया कहीं भी डिस्टर्ब यदि होती है तो वो ऑर्गेनिजम्स का डालने के बाद में भी जितना आउटपुट मिलना चाहिए, जो रिजल्ट मिलना चाहिए, जो उसने फंक्शन करना चाहिए, वो नहीं हो पाता है,
हम्म। जी जी जी। तो जो सूटेबल एनवायरनमेंट उनके पनपने के लिए नहीं मिल पाता है, शायद ये इशारा कर रहे हैं आप।
नहीं मिल पाता। जी हाँ,
तो उसके लिए कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ता होगा, मुझे ऐसा लगता है।
जी हाँ, जी हाँ। और उन्हीं बातों का ख्याल रखना, ये जो कॉन्सेप्ट है, यही हमें यौगिक खेती के तरफ ले जाता है।
हम्म। की ओर ले जाता है। अच्छा, तो ये खेती का अति आधुनिक और उन्नत प्रकार माना जा सकता है, शाश्वत यौगिक खेती।
यस, क्योंकि हमने जो भी रिसोर्सेज डाले हैं उनका हमको सही इस्तेमाल करना, उनसे पूरा आउटपुट लेना, उनसे पूरा काम करवाना।
हम्म। जी।
आज सभी मैनेजमेंट में ये समझते हैं कि हम सिर्फ पैसा दे के काम नहीं कर सकते, ज़्यादा पैसे दे के, ना हम ऊपर से प्रेशर से काम कर सकते हैं।
जी। जी।
नाउ एचआर डिपार्टमेंट में यही है कि यदि हमको किसी को प्रमोट करना है तो उसकी मानसिक स्थिति पॉजिटिव करनी होगी, उनको पॉजिटिव ये देने होंगे ताकि उससे हम अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस ले सके।
जी जी जी।
तो ये सेम स्थिति उनके साथ भी है। जो ज़मीन के अंदर में सारे ऑर्गेनिजम्स जो है, जो लाइव है, वो हमारे भावनाओं को रिसीव करते हैं और वो भावनाओं को रिसीव करते हैं, वो एटमॉस्फेरिक कंडीशंस को रिसीव करते हैं।
ओके। जी।
तो ऐसा एटमॉस्फेरिक कंडीशन हम यदि उनको दें तो उनमें क्या होगा, उनमें ये बायोकेमिकल चेंजेस जो आते हैं, तो वो चेंजेस में उनमें वेरियस टाइप्स के हार्मोन सिक्रीट होते हैं, वेरियस टाइप्स के एंजाइम सिक्रीट होते हैं, वेरियस टाइप के ऑर्गेनिक एसिड सिक्रीट्स होती है।
जी। हम्म। जी। जी जी।
वही हमारे प्लांट के लिए फ़ायदेमंद है, चाहे वो फर्टिलाइज़र हो, चाहे वो पेस्टिसाइड के रूप में काम करे।
जी जी जी। जी।
क्योंकि कुछ बाय प्रोडक्ट्स ऐसे हैं कि वो एज अ पेस्टिसाइड रहेंगे और वो पर्टिकुलरली उसी चीज़ को मारेंगे जो हानिकारक है।
तो यानी कि शाश्वत यौगिक खेती जो है वो मनोविज्ञान, आध्यात्म और विज्ञान, इनका मिला जुला उन्नत एवं अति आधुनिक रूप है।
मैं और एक पॉइंट जोड़ना चाहूँगा।
Please please.
आधुनिक तो है ही है, लेकिन ये हमारे कल्चर, जो हमारा पुराना कल्चर है, जो भारत का राजयोग, प्राचीन राजयोग जो मशहूर है और आज दुनिया में उसके ऊपर सारी स्टडी हो रही है, रिसर्च हो रहा है और सीखना चाहते हैं, उसी का इस्तेमाल हम करते हैं तो ये सारी चीज़ों को हम संभव कर सकते हैं।
हाँ जी। जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी।
और वही एक एकमात्र साधन है कि उस राजयोग के द्वारा, meditation के द्वारा जो पॉजिटिव थॉट्स हमारे अंदर जो आते हैं और उसी थॉट्स का प्रभाव हमारे खेती पर भी होता है, ज़मीन पर भी होता है, वहाँ रहने वाले हज़ारों बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगस इनके ऊपर भी होता है।
हम्म।
और वो इतना पॉजिटिवली वर्क करते हैं कि जो नेचुरल साइकिल है उसको वो बना के रखते हैं।
क्या बात है। दोस्तों, महेंद्र भाई ने अभी इस कार्यक्रम में खेती के प्रकार बताए और हमने बहुत अच्छे से शाश्वत यौगिक खेती को समझा।